तो यहां पर फाइनली MIUI 11, MIUI 11 के उपर बेस्ट MIUI Pro Roam Redmi Note 6 Pro के लिए यहां पर आ गई है तो यही जैसे यार हर बार की तरह आपको यह Portrait Roam देखने को मिलती है अपने Note 6 Pro के लिए साथ जी साथ सब चीज़े का fix मिलता है और MIUI Pro Roam अगर आपने नहीं सुना है नाम I hope आपने नहीं सुना होगा क्योंकि इस वीडियो में पूरा explain करने वाला हूँ अगर आपने सुना है तो आप जानते ही होगे कि खूब भर के customization इसके अंदर देखने को मिलती है और यह बहुत जाला लोगों को पसंद आती है तो MIUI Pro Roam यार एक MIUI के उपर ही based Roam है जिसके अंदर आपको customization भर भर के देखने को मिलती है देख सकते हैं यहाँ पर notch fixes वगेरा सब मलता है साथी साथ आपको यहाँ पर notification clock के नीचे देखने को मिलता है इसको customize करने का आपको option देखने को मिल जाता है यहाँ पर camera वगेरा सब आपको working देखने को मिलता है उसके लाव बहुत सारे और भी customization देखने को मिलते हैं एक चीज़ जो मेरा favorite है यह देखो यह यह जो 24R वारा वालवे पर है शाम के टाइम अलग होता है रात के टाइम अलग होता है सुबह के टाइम अलग होता है यह इसके अंदर full on work कर रहा है और मैंने जब से रोम फ्लेश करी इसको 2-3 दिन हो गया चार दिन हो गया मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूं नोट 6 पर लेकिन यह तब से लगा हुआ है और बैटरी भी बहुत कम खा रहा है यह वाला लाइव वाल पर तो चलिए सब चीज़ आपको यहां पर बताता हूं उससे पहले आर हर बार के तरह एक रिक्वेस्ट पर तो यहां पर आपको सेटिंग में चलके सबसे पहले दिखा देता हूं तो देख लो यह MIUI प्रो रोम 11 आपको देखने को मलती है 9.9.27 बेस्ट बीटा रोम यहां पर रहती है और इस पेक्स वगरा दिखा दूं तो वह सब सेम है यहां पर यहां पर मैंने कस्टम जो फ्लैश कर सकते हो लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मैंने नहीं दिया है अब यहां पर यार देखो आपको इसको डाउनलोड करना है फ्लैश डाउनलोड कैसे करना है तो वह चीज़ आपको यहां पर समझा दूं आप अपने कोई भी ब्राउजर में जाओ गूगल में आपको दे पा रहा हूं डिस्क्रिप्शन में क्योंकि यार गूगल ने कुछ रिस्रिक्शन मेरे पर लगाई है कि मैं आपको डिरेक्ट लिंक नहीं दे सकता यहां पर अब ऐसा पता नहीं करा है और मुझे इन्वैलिड अक्टिविटी का लग फिर से नौट अगी करा है जै तो आप यहां पर सर्च में जाओ और सर्च में सिंपल अपना फोन का नाम डाल दो क्योंकि फोन का नाम है आपका Redmi Note 6 Pro तो आप Note 6 Pro डाल दो और आपके Note 6 Pro के लिए जितनी भी यहां पर MIUI 11 से रिलेटेड या कोई भी कस्टम रोम होगी सब यहां पर आ जाएगी तो देख सक ग़े तो सब चीज का आपको डाउनलोड लिंक के आपर मिल जाएगा जैसे कि करनल है यहां पर देख सकते हो रोम का है नौटोश्फिक्स का सब कलता है देख सकते हो एड्स नहीं आ रहा है इसलिए मैं आपको नहीं दे पा रहा हूं लिंक डाउन्टली आपको सर्च ही करन होगा अगर ऐसा ही चलता रहा अगर मैं आपको ऐसे ही लिंक देता रहा तो यह भी बंद हो जाएगा तो प्लीज या थोड़ा सा मेरे साथ यहां पर बेर कर लो चलिए सब छोड़ते हैं अब जली से आपको यहां पर फीचर दिखा देता हूं क्या-क्या नए आते हैं तो प्रण वर्ल टाइम अज़ेस्टमेंट भी मलता है कि स्क्रीन डिम आपकी कब होगी कब जाधा ब्राइटनेस हो जाएगी इसका भी ऑप्शन आपको दे दिया जाता है लॉग इसके अंदर कोई आप्शन नहीं है लेकिन दिखो लॉंच कैमरा का ऑप्शन मिल जाता है अब डिस्प्ले के अंदर चले तो डाक मूट आपको देखने को मलता है फुली डाक मूट काफी अच्छे से यहां पर वर्क करता हूँ अभी आपको मल जाता है ब्राइटनेस लेवल करा स्क्रीम मल जाएगी यहां पर आपको ऑप्शन मिल जाता है कि डिसेबल फॉंट मिल बल जाता है अब नीचे आए तो देखो यहां पर एनिमेशन स्टाइल का ऑप्शन मिलता है काफी अच्छा है अभी आपने नोटिस करा होगा तो देखो यह CTR वाला है एनिमेशन स्टाइल मैंने लगाया हुआ है इस तरीक से जैसे यह जैसे पुराइं टीवी बंद होती इसी वैसा आपको यहां पर देखने को मिलता है इसके लावा आपको डिक्रीज और एक डिफॉल्ट का भी ऑप्शन मिलता है इसको जब भी आप लगा होगे तो आपको एक बार अपने फोन को रीबूट करना होगा ताकि यह अनिमेशन स्टाइल सेट हो पाए उसे के बाद यहां पर लिस्ट अनिमेशन वेव वगरा वाला देखने को मिलता है तो यह चीज आप देख सकते हो इसके अंदर जो कि बहुत यह जैसे यहां पर वर्क करता है अलफा वाला आपको दिखाऊं तो इस तरीके से आता है एंड गाफी कूल यह भी यहां पर लगता है और स्ट मिला है फुल स्क्रीन मोड का भी ऑप्शन आपको काफी ज़्यादा देखने को मिल जाता है यहां पर आप देख सकते हो इमर्जिव ऑन तो यहां पर इस तरीके का फुल स्क्रीन मोड आपका हो जाएगा अगर हम यहां पर चेंज करें फुल स्क्रीन मोड को हाइड स्टेट बार आजाएं तो simple आपको यहाँ पर जैसा option हमको देखने को मलता था मलता है उसी को लाव update, speed वगरा यहाँ पर आपको दिखाने के लिए उसका भी option मल जाएगा लेकिन यहाँ पर हम इसका भी customization का option देख सकते हैं यह जो आपको पूरा notification quick toggle मलती है इसके अंदर भी customization आप यहा इसके अंदर देखने को मलता है साइज साथ यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर दिखा रहा है मेरे weather क्या है इसको भी customize करने का show city, show description सबको आजता है option लेकिन वही चीज़ है जब भी करोगे तो reboot करना आपके लिए आ जाएगा फिलाल मैं नहीं दिखा पर रहा हूं उस बहुत ही अच्छे अच्छे इसमें आपको customization देखने को मल जाते हैं जो कि बहुत अच्छे से work करते हैं साइसाथ gasher देखोगे तो magnifying gasher वगएर आपको इसके अंदर देखने को मल जाएंगे जो भी चीज आपको यहाँ पर करनी है gasher वगएर वह चीज आप यहाँ पर कर सक तो app users में जाएंगे camera select करते हैं यहाँ पर और यहाँ पर पूछे का आप camera के लिए आपको क्या करना है तो c बना देते हैं done करते हैं यहाँ पर देखो camera का gasher add हो गया है तो अब इसके लिए हम यहाँ पर c बनाएंगे I think log screen में उसके बाद आपको यहाँ पर work करेगा या simple इ यहाँ पर c मैं बना रहा हूं तो इधर तो work नहीं कर रहा है नहीं lock screen में कर रहा है I think यह थोड़ा अलग से आपको work करने के लिए रहेगा तब यहाँ पर work करेगा तो अब यहाँ पर जब यह animation खुलेगा तब यहाँ पर work करता है तो इसको line को हटाएं अगर यहाँ पर tap कर करने का option आपको नहीं मलता है जब अंदर ही रहोगे तब ही आप यहाँ पर इस animation को work करा सकते हो मतलब यहाँ पर अंदर है आप यहाँ डवल टैप का lock वाला कर रखा है उसको कर सकते हो यहाँ पर यह जो बीच में लाइन आ रही थी ना इसी को आप जब टैप करोगे तो आ उससे पहले मेरे नजर में ही नहीं आया तो पूबट मेरा हो गया स्वारी तो इसके लाव आपको और भी option दिखाओं तो यहाँ पर देख सकते हो volume bar display expanded panel आपको किस तरीके से रखना है उसका भी option आपको यहाँ पर मिल जाता है तो यहाँ पर आपको expanded display और single panel में कितने time second रह गया है साइसाज जो गैशर आ रहे ना गैशर यहाँ पर बीच में जो लाइन आती है उसे में work करता है उसके लाव ऐसे work नहीं करता है यहाँ पर profile video को option आ रहा है और profile video भी लगा सकते हो तो इसका भी एक काफी अच्छा option है अगर नहीं बता है तो यह आगर आप अपने phone मे video रखा रखी है वही दिखाई देगी तो इसका भी एक नया अच्छा सा option आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है home screen वगेरा में भी आपको काफी सारी customization इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं जैसे कि देख सकते हो endless scrolling at desktop, hide icon, captions, shadow दिखाने के लिए notification के और signature icons आपको किते राइन में चाहिए number of column बगेरा search bar अगर आपको चाहिए तो उसका भी option देखने को मलता है search bar on कर दो तो यहाँ पे आपकी आ गई जो नहीं वाली आपको देखने को मलती है MIUI 11 में यह search bar अगर माल लो आपको यह वाली search bar कोशी MIUI 10 के अंदर भी चाहिए न तो उसकी वीडियो मैंने बना रखी है नहीं देखिए तो link मैं आपको नीचे description में दे दूँगा तो voice assistant यहाँ पे जो MIUI वाला है वो configured नहीं है तो इसलिए आपको नहीं दिखा रहा है यहाँ पे आप voice assistant बटन को Google में set कर दो और यहाँ पे देखो Google assistant आपका work करने लगेगा तो इस तरीके से आप इसको भी हाँ पे अनेबल कर सकते हो तो यह सब option आपको इसके अंदर मिलता है standard में आपको simple option देखने को मिलते है ऐसे ही home screen में app drawer का भी option आपको देखने को मलता है home screen layout में आपको काफी सारे layout देखने को मिलते है literally जो भी आपका पसंदिदा हो आप उसको use यहाँ पे कर सकते हो तो उसकी कोई भी कमी आपको नहीं मिलेगी wallpaper बगेरा same रहते हैं ज्यादा को difference नहीं है यहाँ पर थोड़ी बहुत आपको MIUI pro के नए wallpaper मिल जाएंगे जो की काफी अच्छे हैं लेकिन main चीज यहाँ पर है यह dynamic wallpaper 24 hours वाला जो की बहुत ही अच्छे से work कर रहा है यार बहुत ही favorite मेरा यह wallpaper है आप इसको यहाँ पर use कर सकते हो जो की all time favorite है सारी साथ यहा यहाँ पर आपको themes भी दो देखने को मिल जाती है classical or limitless और आप import भी करना चाहो तो आप यहाँ पर import भी कर सकते हो तो इसका भी option आपको दे दिया गया है password and security वगएरा face unlock fingerprint unlock सब चीज आपको इसके अंदर मिलती है emergency SOS और बगएरा हमको सारे option मिल जाते हैं जैसे extreme battery saver और भी scenes वगएरा change करने का इसमें Astra MIUI Pro के अंदर आता है उसका भी option आपको देखने को मलता है ultra battery saver देख सकते हूँ यह सारे जो option है यह आपको MIUI Pro रोम के हैं जो कि आपको इसके अंदर देखने को मलते हैं full screen display वगएरा सब आपको work करता है screen time special features में सब आपको option यहाँ पर मल जाते हैं इधर दिखा दूँ तो आप देखोगे app vault same जैसे हमको देखने को मलता था MIUI 11 वाला वो आपको यहाँ पर देखने को मल जाता है यहाँ पर camera वगएरा आपको दिखा दूँ तो same आपको camera का option मलता है तो camera आप इस थरीके से इसको use कर पाओगे और video recording में दिखा दूँ तो आपको 1080p 4K भी देखने को मल जाता है जो कि काफी अच्छे से work कर रहा है पोर्ट रोम है note 5 pro के लिए तो 1080p 60fps अभी नहीं देखने को मल रहा है उसके लिए अगर कुछ fix वगएरा होगा तो मैं आपको जरूर से link उसका description में provide कर दूँगा आपको search कैसे करना है मैंने आपको वीडियो को starting में ही बता दिया है download का नीचे link मट ढूणना वही चीज में नीचे explain कर दूँगा आपको वहाँ पर चले जाना प्लीज जा थोड़ी से request यहां पर करी है प्लीज कर तो camera वगेरा आपको यहां पर सेम चीज देखने को मलती है यहां पर कुछ नया नहीं देखने को मलता है और sky scraping mode वगेरा सब अब तो यह common हो गया है यह सब आपको उसके अंदर देखने को मलता है यही सब चीज आपको अपके पुराने भी बता ही देता हूं सबसे पहले तो आपको जैसे मैंने बताया आपको जाना है miui.net.in पर यहां पर जाके आपको सर्च कर लेना है Redmi Note 6 Pro आपकी सबसे उपर आ जाएगी या थोड़ा सा आप नीचे scroll कर लोगे तब भी आपको मल जाएगी इस पर टैप करो और आपको टैप करने के बाद यह page इसका open हो जाएगा सबसे नीचे आ जाओ जल्दी से और यहां पर आपको देखने को मिलेगा option download miui rom का इस पर recovery mode के अंदर जाना है पहले phone के अंदर सब चीज सेफ कर लो recovery mode आप यहां पर जा सकते हो volume up button और power button को दोनों को एक साथ press करके भी तो दोनों आपके उपर depend करना है आपको किस से जाना है यहां पर recovery mode के अंदर जब आपका phone boot होगा तो हर बाद की तरह एक ही चीज यहां पर करन है internal storage को leave करके क्योंकि internal storage में ही हमारी file save है swipe to wipe आपको कर देना है यह हो गया काम that's it अब आपको जाना है बापस और यहां पर जाना है जहां भी आपकी ROM save है तो यहां पर मेरी ROM save है नीचे आपको देखने को मल जाएगी MIUI pro 9.0 tulip 996 तो आपको इस पर टैप करना है यह रोम प इसके बाद अब आपको kernel flash करनी है तो kernel flash कर देना, kernel नहीं flash करनी तो directly notch fix flat करके reboot कर देना है तो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ इसके flash होने में 4-6 मिनट लगेगा तो इसको flash हो जाने देते हैं आराम से सो देख सकते हो यहाँ पर flashing हो गई है रोम की complete अब बैक जाएंगे यहाँ पर मैंने आपको एक और फाइल दे दी है notch fix की तो आपको इस notch fix को भी flash कर लेना है तो यहाँ पर simply आपको यहाँ पर tap करना है सो इस notch fix को आपको यहाँ पर flash करना है यह MIUI pro का है simply आप फ्लेश कर दो अगर आपको kernel flash करनी है तो अससे पहले आप kernel flash कर लो मैं kernel flash नहीं कर रहा हूं क्योंकि इसमें भी काफी smoothly work कर रहा है अगर kernel flash करनी है उसका भी link आपको मिल जाएगा जैसे कि मैंने आपको बताया है simply आपको यहाँ पर reboot system पर tap करना है जैसे आपने करना था बस आपका काम हो गया यहाँ पर आपको अब animation हो जाएगा थोड़ी देर बाद MIUI PRO आपको देखने को मिलेगा काफी अच्छे से आपका work करता हुआ यहाँ पर हो जाएगा तो इसी बात पर अगर वीडियो पसंद आई तो like कर दो और भी suggestion है तो comment section में बताओ साथ हमारे telegram group को join ही किया है तो उसका भी link आपको telegram का नीचे मिल जाएगा उसका तो मिल ही जाएगा उसमें बैन नहीं लगाया Google ने तो जाके join कर लो और किस तरीके से download कर लिया है benefit से बता दिया है link आपको मिल जाए डिस्क्रिप्शन में take care bye bye यहाँ पर इसको boot हो जाने देते हैं जली से सो यह आगया MIUI PRO का animation काफी cool animation यहाँ पर आपको यह MIUI PRO का देखने को मलता है make your choice वगरा वाला तो फिलाल के लिए तो बस इता ही take care bye bye